हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel maths love पर। दोस्तों मैं हूं विपिन यादव और आज हम आपको बेसिक मैथ में एपिसोड इक्कीसवां लेकर आया हूं और इस वीडियो में हम आपको ratio and proportion के बेसिक कॉन्सेप्ट की जानकारी देंगे। वो जानकारी इतनी बेसिक, अच्छी बेसिक होगी कि आप बड़े सवाल भी कर पाएंगे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बने रहना है। आप गणित में बहुत कमजोर हैं और आपको डर लगता है, क्योंकि आप लोग का फरमाइश आ रहा था कि सर अर्थमेटिक के बारे में भी कुछ बेसिक जानकारी दिया जाए। तो आइए मैं आज अर्थमेटिक को लेके आया हूं और ये आपका maths love चैनल पर, आपके maths love चैनल पर गणित की बेसिक जानकारी दी जाती है, आपको पता होगा। दूसरा आपका जो मैथ्स मस्ती चैनल है, ये मैथ्स मस्त maths love है। दूसरा आपका चैनल है मैथ्स मस्ती, तो उस पर भाई जो भी एग्जाम हो रहे हैं उनके क्वेश्चन कराए जाते हैं, उनके टॉपिक पढ़ाए जाते हैं। एग्जाम में ये भी आएंगे, पर इसमें हम चाहते हैं कि भाई हम आपको गणित सिखा दें। जो कमजोर विद्यार्थी गणित में उनके लिए स्पेशल मैंने चैनल बनाया है। तो ये आपका maths love चैनल यहीं पर आपको देखने को मिलेगा सारी चीजें। सबसे पहले आपको क्या करना है, ratio के बारे में जानना है। तो जब अगर मैं बेसिक बात करने आया हूं तो समझाऊंगा अच्छे से। ratio यानी कि इसको कहते हैं हिंदी में अनुपात, ratio को अनुपात कहते हैं, अनुपात। और टॉपिक जो होता है वो होता है, चैप्टर ही है, अनुपात और समानुपात। तो अनुपात और समानुपात में आप बहुत बेहतरीन बेहतरीन चीजें देखेंगे। अनुपात और समानुपात में ध्यान दीजिएगा। अनुपात का ये सिंबल होता है दोस्तों, ये दो बार डॉट अनुपात, और ये चार बार जब डॉट है तो इसको समानुपात कहते हैं, इसको समानुपात कहते हैं, इसको अनुपात कहते हैं। जैसे अगर ए अनुपात बी है, इसको आप ए अनुपात बी पढ़ेंगे, ऐसा सिंबल बीच में है, ए अनुपात बी पढ़ेंगे। और दोस्तों ए अनुपात बी को ना ए बट्टा बी भी लिखा जाता है, ए अनुपात बी को ए बट्टा बी भी लिखा जाता है। अनुपात का मतलब होता है सज, अनुपात का काम है कि दो सजातीय राशियों के बीच तुलनात्मक संबंध को दर्शाएगा, अनुपात का यही काम है। तो जैसे मान लो मैंने कहा आठ, दो का कितना गुना है, तो ये अनुपात में लिखने से पता चल जाएगा, क्योंकि आप इसे लिखेंगे आठ बटा दो, पहले वाला को ऊपर, नीचे वाला को, बाद वाला को नीचे, दो चौके आठ, ऊपर में चार, नीचे कुछ नहीं तो एक होगा ना, यानी नीचे वाला का ऊपर वाला चार गुना, ये नीचे वाला है ये ऊपर वाला है, इसका ये चार गुना है। ये तुलनात्मक संबंध हुआ, इसके बीच तुलना हुई कि अगर ये चार है तो ये एक है। पक्का? मैं स्पेशली यह वीडियो उन्हीं के लिए बनाता हूं जिनको गणित साफ नहीं समझ में आता है। तो ratio का मतलब समझे, ratio इसी को बोलते हैं, ratio बोलते हैं, अनुपात को ही ratio कहा जाता है। Ratio and proportion, ratio and proportion यानी कि अनुपात और समानुपात, ये होता है। दोस्तों एक बात बताइए, अगर मैंने बारह बट्टा छह लिखा, आप डायरेक्ट काट सकते हो, छह एकम छह, छह दूना बारह, हाँ दो अनुपात एक। देखो बारह अब बट्टा छह, इसका मतलब छह दूना बारह, इसके बट्टा कुछ नहीं तो एक। अब दो बट्टा एक को हम दो अनुपात एक भी लिख सकते हैं। अनुपात का मतलब बट्टा ही होता है, अनुपात का मतलब क्या होता है, बट्टा ही होता है। तो ध्यान दीजिए, अब कोई भी संख्या का ratio मान लो कि तीन अनुपात एक में है, तो जरूरी नहीं कि वह संख्या तीन और एक ही हो, यह जरूरी नहीं है, वो संख्या ज्यादा हो सकता है। इसका दुगना लिख दीजिए छह, इसका दुगना लिख दीजिए दो, ये भी आएगा तो तीन अनुपात एक में ही आएगा। देखिए छह बट्टा दो, इसको काटिएगा दो तिहाई छह, तीन बट्टा एक हुआ, तीन अनुपात एक बोल सकते हैं कि नहीं, यानी छह और दो का जो ratio होगा तीन अनुपात एक का ही होगा। दोस्तों तीन का तिगुना करिए नौ, एक का तिगुना करिए तीन, ये भी वही है, वो संख्या नौ और तीन भी हो सकता है। देखिए तीन एकम तीन, तीन तिहाई नौ, तीन अनुपात एक का ratio आया कि नहीं आया। यानी अगर किसी संख्या का ratio दो अनुपात एक है, इसका यह मतलब नहीं है कि वो संख्या सिर्फ दो और एक ही हो सकता है, यह अनुपातिक मान है। कोई बड़ा संख्या हो सकता है, हो सकता है कि दो और एक ही हो, लेकिन इससे बड़ी बड़ी संख्या भी हो सकती है, और उनको काटते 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 अंतिम रूप में दो और एक आया। जैसे अगर मैंने लिखा आठ और चार, तो इसका भी ratio दो अनुपात एक होगा, चार दूना आठ, चार एकम चार, दो अनुपात एक हुआ कि नहीं। कोई संख्या मैंने चालीस लिख दिया और बीस लिख दिया, इसका भी ratio दो अनुपात एक होगा, जीरो से जीरो कटा, दो एकम दो, दो दूना चार, यानी कि ratio दो अनुपात एक। ऐसा भी हो सकता है कि वो चौसठ और बत्तीस हो संख्या, नहीं हो सकता, हो सकता, दो से बत्तीस से काट दीजिए, बत्तीस दूना चौसठ और बत्तीस से कम बत्तीस, अनंत ratio ऐसे संख्याओं के हो सकते हैं, बहुत सारे संख्या, अनंत संख्या, इतनी संख्या हो सकती है। ऐसी संख्या लेना है जो अगला उसका दुगना हो।
तो ratio जो होता है वो किसी भी संख्या का सबसे छोटा रूप होता है, वो भिन्न होता है। ratio का मतलब यही हुआ, किसी भी संख्या, किसी भी दो या तीन संख्या, जितने भी संख्या हो, उस सारे संख्या का सबसे छोटा मान। ratio तीन अनुपात दो अनुपात एक भी तो हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है। तो ratio का मतलब कतई नहीं है कि वो रियल में, वो वास्तविक में संख्या तीन ही और दो ही और एक ही है, कुछ भी हो सकता है। इसका डबल छह, इसका डबल चार और इसका डबल दो, वो संख्या छह चार दो भी हो सकता है। इसका चार गुना कर लीजिए, चार तिहाई बारह, इसका चार गुना आठ, इसका चार गुना चार, ये देखिए बारह आठ चार भी हो सकता है वो संख्या, और सारे हो सकते हैं। इन्हीं को डबल करके देख लो, आपको इसका भी ratio तीन दो एक ही आएगा। जब आप बारह आठ और चार को ratio में बदलेंगे तो भैया चार एक कम चार, चार दूना आठ, चार तिहाई बारह, तीन दो एक। तो मैं बस ये समझाना चाह रहा था कि ratio का मतलब यह होता है कि किसी भी बड़ी से बड़ी संख्या का भी सबसे छोटा भिन्न में मान, यानी अनुपात में नहीं, भिन्न यानी बट्टा में मान। तो अब समझ लीजिए, ये बात आपको समझ में आ गया। अब देखो ratio में क्या होगा कि कोई ग्रुप दे देगा कि ए अनुपात बी का मान दो अनुपात तीन है, ठीक है, और फिर कह देगा कि बी अनुपात सी का मान तीन अनुपात पांच है। तो कह देगा हम लोगों से कि जरा बताइए कि ए अनुपात बी अनुपात सी का मान क्या होगा। तो आपको क्या करना चाहिए, ये दो ग्रुप है, तीन ग्रुप भी हो सकता है। आपको क्या करना चाहिए, ए अनुपात बी, ए का मान यहां दो हुआ और बी का मान तीन हुआ। ए और बी में ए प्रथम पद है, बी द्वितीय पद है, उसी तरह दो प्रथम पद है और तीन द्वितीय पद है। तो प्रथम पद प्रथम वाला का और द्वितीय पद द्वितीय वाला का, यानी ए का मान अगर दो होगा तब बी का मान तीन होगा। ratio का यही मतलब हुआ। आगे देखिए, अगर बी अनुपात मैंने सी लिखा है, अगला ग्रुप है तीन अनुपात पांच का, बहुत बढ़िया। इस ग्रुप में है ए और बी, यही ध्यान देना है। इस ग्रुप में है ए और बी, इस ग्रुप में है बी और सी। तो भैया जी कॉमन कौन है, ऐसा कौन है जो दोनों ग्रुप में है? आप कहेंगे सर बी, बी यहां भी है, बी यहां भी है। तो बी के मान नीचे देखना, बी का मान दोनों जगह समान है। अगर दोनों जगह समान है तो ठीक है, और समान नहीं है तो समान करना पड़ेगा। यहां पर देखिए बी का मान तीन, यहां भी बी का मान तीन, तो कोई दिक्कत नहीं है, ये मान समान है जी। तो ए का मान, अब सब का मान सही है, बाकी का मान क्या है उससे मतलब नहीं, कॉमन वाला का मान समान होना चाहिए। तो ए का मान दो अनुपात बी का मान हर जगह तीन और सी का मान हर जगह पांच, आपका आंसर हो गया दो अनुपात तीन अनुपात पांच। यह आपका आंसर हो गया। दोस्तों आपके दिमाग में आएगा कि सर अगर समान नहीं रहेगा तब आपसे सवाल पूछा जाएगा ऐसे कि यदि ए अनुपात बी बराबर दो अनुपात तीन है तथा तथा बी अनुपात सी बराबर पांच अनुपात सात है, तो आपसे पूछ देगा कि जरा बताओ ए अनुपात बी अनुपात सी का मान क्या है। मैं आपको दो तरीका समझाऊंगा इसमें। ए अनुपात बी का मान दो अनुपात तीन, ए अनुपात बी का मान कितना है दो अनुपात तीन और बी अनुपात सी का मान कितना है पांच अनुपात सात। दोस्तों एक बात मुझे बताइए, ए और बी, बी और सी, इन दोनों में कॉमन कौन है? आप कहेंगे सर बी। तो कॉमन वाला का मान यहां जितना है वहां इतना, यहां जितना था उतना ही यहां रहना चाहिए तो ठीक रहता। या तो दोनों जगह तीन रहता या दोनों जगह बी का मान पांच रहता तो बढ़िया रहता। अब ये बैलेंस नहीं है तो इसको बैलेंस करना होता है। सोचिए कि पांच के टेबल में ऐसा क्या आएगा जो तीन के भी टेबल में आएगा। तो जैसे पांच दूना दस, पांच तिहाई पंद्रह, इधर तीन के टेबल में तीन तिहाई नौ, तीन चौके बारह, तीन पचे पंद्रह, पंद्रह तीन के भी पहाड़ा में आ जाएगा, पांच के भी पहाड़ा में आ जाएगा। या आपको ऐसे सोचना कि इस तीन से इस पूरे को गुना करिए। अब कहिएगा पूरे को क्यों करे सर, बी का मान पंद्रह करना है, इसलिए कि पांच बट्टा सात है ये, पांच अनुपात सात का मतलब पांच बट्टा सात। अगर आपने इसमें तीन से गुना किया तो इसको भी तीन से करना पड़ेगा। मैथ का रूल कहता है कि जितना संख्या से ऊपर गुना करते हैं, कोई संख्या से ऊपर गुना करते हैं तो उसी संख्या से नीचे भी गुना करिएगा, तब मान में कोई चेंजिंग नहीं होगा, ये पांच बट्टा सात वापस आ जाएगा। क्योंकि देखो ये पांच तिहाई पंद्रह हुआ और ये सात तिहाई इक्कीस हुआ। अगर काटूंगा तीन से तो पांच बार में, तीन से कटा सात बार में, तो यही तो हुआ, यही तो हुआ। सुनिए सुनिए सुनिए, एगो बात बताइए मुझे, तो आपको जब भी गुना करना होगा तो ज्यादा करना है। अच्छा गुना ही क्यों करना है? इसलिए कि ये अनुपातिक मान है और अनुपातिक मान होता है सबसे छोटा मान। वो संख्या बड़ा रहा होगा पर वो कट के आ गया होगा दो अनुपात तीन, अभी नहीं कट सकता, ये भी अब नहीं कट सकता। बात देखिए, काट के काट के देखिए, बात समझ रहे कि नहीं? ये नहीं कटेगा, तो संख्या बड़ा रहा होगा, इसलिए हम इसको गुना करके बड़ा करेंगे। तो बड़ा करेंगे तो गुना यही तीन से इधर कर दीजिए, तो तीन सते इक्कीस हुआ और तीन पचे पंद्रह हुआ। अब क्या करना है, इसको भी पंद्रह बनाना है, इस पांच से इधर कर दीजिए, पांच तिहाई पंद्रह हो जाएगा जी।
पांच तीन पंद्रह हो गया और देखो पांच दूना दस हो गया। अब केवल ये देखना है आपको कि बी का मान दोनों जगह समान हो गया तब ठीक है। ए का मान है आपका दस, यहां दस रख दीजिए। बी का मान है पंद्रह तो पंद्रह रख दीजिए, और सी का मान है इक्कीस तो इक्कीस रख दीजिए। दस पंद्रह इक्कीस, क्या ये कटेगा? नहीं कटेगा। कोई एक संख्या से अगर सब कटता है तो काटिएगा, नहीं कटता है तो मत काटिएगा। दोस्तों ये आपका आंसर हो गया दस पंद्रह इक्कीस। लेकिन कभी कभी ए अनुपात सी का मान पूछ देता है आपसे सवाल, ये तो पहला पूछा गया, दूसरा सवाल ऐसा पूछ देगा ए अनुपात सी बताइए, मतलब ए बी था बी सी था तो सबसे शुरू वाला और सबसे अंतिम वाले के बीच ratio पूछेगा। ऐसा जब भी पूछा जाए सबसे अंतिम वाला सबसे शुरू वाला, आपको तो इसमें पता था ए का मान दस और सी का मान इक्कीस, तो अगर आप इसको काटेंगे तो कटेगा नहीं, ये आंसर हुआ। अब मैं आपको एक दूसरा तरीका सिखाता हूं, बहुत शानदार तरीका। यह भी सिखाना जरूरी था क्योंकि आप समझे कि बैलेंस क्यों होता है और गुना सब में क्यों होता है। अब देखिए आपको क्या करना चाहिए, ए बी बी सी है, यानी ए से लेकर सी तक है, ए है बी है सी है, लिख दिया। पहले ए और बी का ratio है दो अनुपात तीन, दो अनुपात तीन लिखा। फिर है बी और सी का ratio पांच अनुपात सात, तो कहां लिखेंगे, तब बी का मान उसके नीचे पांच और सी का मान सात लिख दिया। अब आपको क्या करना है, नीचे ratio लाना है। तो देखिए ये दो तल्ला का घर है, एक ऊपर वाला मंजिल और ये नीचे वाला मंजिल, ये ऊपर वाला मंजिल। ऊपर का तल्ला से उतरते आना है और डायरेक्ट कूद नहीं जाना है, हाथे पैर टूट जाएगा। आपको करना है ऊपर का तल्ला के यहां से नीचे आना है तो तीन सत्ते इक्कीस, इस तल्ला से इस तल्ला, इस तल्ला से नीचे आ गया तीन सत्ते इक्कीस। अब यहां से नीचा उतरना है तो ई तल्ला से ई तल्ला पर आइए, तीन पचे पंद्रह, बढ़िया। अब दो से डायरेक्ट कूद नहीं जाइएगा, गोड़ हाथ टूट जाएगा। तो इस तल्ला से यहां पहुंचना है, दो पचे दस, नीचे वाला तल्ला पर आ गए, अब आ गए नीचे उतर गए। दस पंद्रह इक्कीस का ratio हो गया क्या, दस पंद्रह इक्कीस का ratio हो गया क्या, बिल्कुल सर हो गया। अब देखो, अब अगर मान लो एबीसी का ratio पूछता तो हम ऐसे बनाते, लेकिन डायरेक्ट हमको ए अनुपात सी का मान पूछा जाए, किसका मान पूछा जाए, ए अनुपात सी का। तो ए अनुपात सी का मान पूछा जाए तो आपको क्या करना चाहिए, कभी भी सबसे शुरू वाला और सबसे अंतिम वाला के बीच ratio पूछता है तो दिमाग लगाइए कि अगर मान लीजिए ए बट्टा बी है और मैं ए बट्टा बी लिख दूं और गुना कर दूं बी बट्टा सी, तो बी बट्टा सी, बी अनुपात सी माने बी बट्टा सी, क्या कटेगा क्या बचेगा, बी से बी कटा, ए बट्टा सी बचेगा, ए बट्टा सी मतलब ए अनुपात सी। कभी भी ए अनुपात सी निकालना है तो ए बट्टा बी गुना बी बट्टा सी लिखते चल जाइए। यानी कि इस सवाल में हम ऐसा कर सकते हैं, ए बट्टा बी का मान कितना, दो बट्टा तीन, चूंकि हमें ए अनुपात सी निकालना है तो ए बट्टा बी गुना बी बट्टा सी लिख देना है, यही फॉर्मूला बन गया आपका। तो दो बट्टा तीन गुना अगला बी बट्टा सी यानी पांच बट्टा सात, यही हो जाएगा आपका ए अनुपात सी का मान। बोलिए जरा, दो पचे दस ऊपर नीचे सात या इक्कीस, आपका आंसर हो गया दस अनुपात इक्कीस। यह आपका आंसर हो गया जो कि दूसरे सवाल का जवाब था। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको इतने शानदार तरीके से समझ में आ रहा होगा कि इस जन्म तो आप शायद गलती नहीं करेंगे और नहीं भूलेंगे। अगर पहली बार आप जिंदगी में ratio and proportion पढ़ रहे हैं तो भी आपको समझ में आएगा। आइए जरा गौर करिएगा, गौर करिएगा। अगर मान लीजिए क्वेश्चन दे दे, दे देगा ए अनुपात बी बराबर दो अनुपात पांच, फिर दे देगा बी अनुपात सी बराबर तीन अनुपात सात, फिर दे दे सी अनुपात डी बराबर चार अनुपात सात। तो पूछ दे कि बताइए ए अनुपात डी का मान क्या। मैंने आपसे कहा जब भी सबसे शुरू वाला और सबसे अंतिम वाला का पूछा जा रहा हो ratio नहीं, सबसे अंतिम वाला, सबसे शुरू वाला और सबसे अंतिम वाला के बीच ratio पूछा जाए, यानी आपसे पूछा रहा है ए अनुपात डी का मान, ऐसे पूछ रहा है, तो आप सबको लिखो, इसको बट्टा में लिखो ए बट्टा बी गुना अगला बी बट्टा सी गुना अगला सी बट्टा डी। आ देखो काटा पीटी करके, बी से बी कटा, सी से सी कटा, ए बट्टा डी, ए बट्टा डी, यानी ए अनुपात डी ए ना होता है, आया कि नहीं? यानी सिर्फ आपको क्या लिखना है कि अगर ए अनुपात डी लाना है सबसे शुरू और सबसे अंतिम वाला, तो आपको लिखना है दो बट्टा पांच यानी ए बट्टा बी हुआ, ये बी बट्टा सी हुआ यानी तीन बट्टा सात, फिर गुना लिखना है सी बट्टा डी, सी बट्टा डी यानी चार बट्टा सात। अब देखिए कुछ कटने वाला है तो काटिए, नहीं कटने वाला है तो मत काटिए। दो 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 तिहाई छः, छः चके चौबीस, ये हो गया सत सते उनचास, उनचास पचे कितना, उनचास पचे नौ पचे पैंतालीस के पांच हासिल चार, और चार पचे बीस और चार चौबीस, दो सौ पैंतालीस, यानी जो ratio हो गया चौबीस बटा दो सौ पैंतालीस का, यानी इसको आप बोल सकते हैं चौबीस अनुपात दो सौ पैंतालीस। दोस्तों पाँच चार नौ दो ग्यारह, कोई एक संख्या से कटता तो काटते नहीं कट रहा है, छोड़ देंगे, और कटने वाला होता तो यहीं कट जाता, ये कटने वाला नहीं था इसीलिए नहीं कटा, ना तो क्रॉस में कोई ना कोई कटता पक्का। अब चलो ये बात अगर समझ में आया है तो दोस्त ये बात बता के मुझे बताइए कि अगर आपने कहा ए अनुपात बी सात अनुपात नौ, बी अनुपात सी पंद्रह अनुपात सात, तो ए अनुपात सी का मान, तो आपको सबसे पहले लिखना है ए अनुपात बी अनुपात सी, क्योंकि आपसे पूछ रहा है, अच्छा पूछ तो रहा है सिर्फ ए और सी का, सबसे शुरू वाला और सबसे अंतिम वाला ना, तो ऐसा पूछा गया है, तो लिखना है सात बटा नौ गुना अगला जो है पंद्रह बटा सात, सात से सात कटा, तीन से पांच बार में, तीन से तीन बार में, पांच बटा तीन को लिख सकते हैं हम पांच अनुपात तीन, पांच अनुपात तीन हमारा आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। बताइए है बढ़िया, आया समझ में? बिल्कुल आया होगा। आगे बढ़ते हैं अगला, दोस्तों ध्यान दीजिए, ए बी का इतना ratio, बी सी का इतना, ए बी सी सबका पूछा है, सबका पूछा है तो ए से लेकर सी तक है, तो आपको लिखना है ए अनुपात बी अनुपात सी। पहले ए बी का मान दिया तो पहले पांच अनुपात सात लिख दिया, उसके बाद बी सी का मान दिया छह सात, तब बी के सामने बी का मान छह और सी का मान दिया है सात, तो छह सात हो गया। अब आप निकालेंगे, ये ऊपर वाला फ्लोर है, ये नीचे वाला फ्लोर है, तो आइएगा ऊपर वाला फ्लोर से नीचे, तो सीढ़ी बाई सीढ़ी, पहले फ्लोर दो से एक पर, सात सते उनचास नीचे उतर गए सीढ़ी से नीचे, छह सते, ये नहीं कि सीधे कूद जाना है, सात छह के बयालीस, इस तल्ला से इस तल्ला, सात छह के बयालीस, और इसमें क्या धड़ाम से कूद जाइएगा, हाथे पैर टूट जाएगा, तो इस तल्ला से इस पर आइए, तब पांच छह के तीस, आपका आंसर हुआ तीस बयालीस उनचास। कटता तो काटते, नहीं कटेगा तो रहने देंगे। तीस बयालीस उनचास आपका आंसर ऑप्शन ए है। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको यह बात समझ में आ रहा होगा। अब देखिए इस सवाल में ए बी बी सी है, ए सी का पूछा है, सबसे शुरू और सबसे अंतिम का पूछा है, ए अनुपात सी पूछा है, आपको ए बटा बी लिखना है यानी दो बटा तीन लिखना है, गुना बी बटा सी लिखना है यानी पांच बटा सात लिखना है। अब देखो, अब ये पांच दूना दस, सात तिया इक्कीस, यानी दस अनुपात इक्कीस कहेंगे इसको। अनुपात का मतलब बटा ही होता है, बटा का मतलब अनुपात ही होता है। दस अनुपात इक्कीस हो गया आंसर। आगे बढ़िए जरा।
दोस्तों जब कभी भी ऐसे मान दिया जाए, आपको दिया जाए, ये देख लीजिए, अगर इस प्रकार से है कि टू ए बराबर थ्री बी बराबर फोर थ्री, अच्छा ये है, ऐसे है, यहां पर क्या दिया, इतना बराबर इतना, फिर इतना बराबर इतना, जरा गौर करना, और एसी पूछा गया है। आप ही मुझे बताओ, अगर मैंने लिखा टू ए बराबर थ्री बी लिखा, इसका मतलब है कि दो गुना ए है, अब बराबर ये तीन गुना बी है, है ना। तो आप इसको ऐसा लिख सकते हो ए बट्टा बी, क्यों लिख सकते हो, ए है बी गुना में इधर आया भाग में, उधर तीन जीव का त्यों, दो गुना में तो दो गया भाग में, तो ए अनुपात बी बराबर हो गया तीन अनुपात दो, तीन अनुपात दो हो गया, ए अनुपात बी बराबर तीन अनुपात दो। इसका मतलब यह हुआ कि ए का मान हुआ तीन, अब बी का मान हुआ दो, ऐसे चल रहा है। देखिए चल रहा है कि ना, इधर वाला का मान उधर वाला, उधर वाला का मान इधर वाला, ऐसे चल रहा है। ए का मान तीन हो गया, बी का मान दो हो गया, बी का मान दो, ए का मान तीन। ये बात आए समझ में, इधर वाला का मान उधर वाला, उधर वाला का मान इधर वाला, यानी ए बी ए बी का ratio, ए का मान उधर वाला तीन और बी का मान इधर वाला दो। आगे कहा फिर बी अनुपात सी, तो बी अनुपात सी है, बी का मान उधर वाला पांच और सी का मान इधर वाला चार, यही तो है। आपसे पूछा है ए अनुपात सी, तो कुछ करना है, सबसे शुरू वाला सबसे लास्ट वाला पूछा तो बट्टा में लिख देंगे तीन बट्टा दो और गुना पांच बट्टा चार, ऐसे ही तो लिख देंगे। अब ऊपर हो गया पांच तीन पंद्रह, नीचा हो गया चार दूना आठ, ratio हुआ पंद्रह अनुपात आठ का, पंद्रह अनुपात आठ का, पंद्रह अनुपात आठ का आंसर ऑप्शन सी हो गया। तो दोस्तों क्या आपको ये बात समझ में आया? देखिए कई सारी चीजें हैं यहां, समझिए, x का मान इतना, y का मान इतना, z का मान कितना। इसी में सोचो आप x बट्टा y लिख सकते हो कि नहीं, बराबर एक बट्टा तीन, x का मान एक हुआ, y का मान तीन हुआ, क्योंकि आप इसको आगे x अनुपात y बराबर एक अनुपात तीन लिख सकते हो, तो x का मान एक हुआ, y का मान तीन हुआ, x का मान एक हुआ, y का मान तीन हुआ। आपसे x अनुपात y अनुपात z का मान पूछ रहा है, तो y इधर आ गया, y इधर आ गया, तो x का मान एक, y का मान तीन, x का मान एक, y का मान तीन। आगे वैसे ही बढ़ेंगे, z बट्टा में आ जाएगा तो एक बट्टा दो हो जाएगा, y का मान एक और z का मान दो, z का मान दो, ये हो गया, ये सारा सिस्टम हो गया। अब देखो आना है, ये नीचे वाला फ्लोर है, ये ऊपर वाला है, ऊपर से नीचे आना है तो यहां से तीन दूना छह आना है, अब तीन एकम तीन आना है और इसमें भी एक से एक पर जाके तब आना है, नहीं तो ऊपर से डायरेक्ट आइएगा, गोड़ हाथ टूट जाएगा, कोई नहीं बचाएगा। एक गुना एक, एक तीन छः का ratio देखिए कहाँ है, ऑप्शन सी में है। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये चीज अच्छे से समझ में आया होगा। अब मान लीजिए आपसे दे दिया जाए इतना का मान, अब ये आपको दे दिया गया कि जरा बताओ ए बी इतना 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 है, तो डी सी बी ए का मान आपसे कहता है डी सी बी ए इसका ratio कहता है। एक काम करते पहले ए बी का ratio A B C D इसको लिखते हैं, तो ए बी एक अनुपात दो, एक अनुपात दो, चलो बी सी तीन अनुपात चार, तो बी का मान तीन और सी का मान यहां लिखेंगे चार, दूसरा तल्ला। अब नीचे आएंगे, बी अनुपात सी हो गया, सी अनुपात डी पांच अनुपात छह, सी का मान पांच और डी का मान छह। अब देखो क्या करेंगे, ये सबसे नीचे वाला फ्लोर, ये उससे ऊपर और ये सबसे ऊपर, तो सबसे ऊपर का के दाहिने साइड से आना है, दो चौके आठ, आठ छह के अड़तालीस, ऐसे आना है। फिर आना है यहां ratio दिया, यहां आना है, तो यहां आने के लिए यहां ही से आइए, सबसे ऊपर वाला फ्लोर से ही आना होता है। दो चौके आठ, आठ पचे चालीस, रुक जाइए। अब ratio देखिए, अब आप क्या करेंगे, क्या ऐसे कूद जाएंगे? नहीं, दो तीन, तीसरा तल्ला से दूसरा, दूसरा तल्ला से डायरेक्ट नीचे आ जाइएगा ना ग्राउंड में। दो तिहाई छह और छह पचे कितना तीस। अब रुकिए, यहां देखिए, अब यहां क्या होगा, क्या डायरेक्ट कूदेंगे? नहीं, इससे इतल्ला पर, इससे इतल्ला पर तब आएंगे। एक तिहाई तीन, तीन पचे पंद्रह, पंद्रह तीस चालीस अड़तालीस। लेकिन अगर ऐसे पूछा गया है तो आपका आंसर क्या होगा, डी सी बी ए पूछा गया है, तो पहले आप लिखेंगे डी का मान, डी का मान है अड़तालीस, डी का मान अड़तालीस, सी का मान देखिए, सी का मान चालीस, बी का मान देखिए, बी का मान तीस, बी का मान तीस, ए का मान कितना पंद्रह। तो कहां दिया हुआ है, ऑप्शन डी में। कटेगा नहीं, एक संख्या से काटिएगा तो नहीं कटेगा, तीन से सब कटता, चालीस नहीं कटता, है ना। आपका आंसर अड़तालीस चालीस तीस पंद्रह हो गया। तो दोस्तों आज की इस वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करेंगे और मुझे उम्मीद है कि ratio and proportion की अगर ये चीजें समझ में आ गया है तो अगर आप कहेंगे तो इसके आगे का पार्ट मैं लेके आऊंगा। ये एपिसोड इक्कीस था, आप कहेंगे कि सर ratio का सेकेंड पार्ट लाइए, तो ऐसे ही आगे हम समझाते चलेंगे और आपको बेहतरीन तरीके से समझ में आते जाएगा। तो पार्ट बाय पार्ट देखना है, ठीक है। अगर आप कहेंगे कोई नए चैप्टर के लिए लेकर आइए तो नए चैप्टर का मैं लेके आऊंगा। कमेंट बॉक्स में लिखिएगा जरूर, हम आपके कमेंट को पढ़ते हैं। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि डेली दोपहर के दो बजे गणित की एक बेसिक वीडियो आपको मिलती है, जिससे आपको गणित से एकदम लगाव हो जाएगा, प्यार हो जाएगा आपको। तो दोपहर के दो बजे डेली तैयार रहिएगा, हमारे तरफ से एक वीडियो डेली आपके लिए मिलेगा। Thank you, best of luck.